नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। यह नया नोटिफिकेशन भर्ती का जो है भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के द्वारा जारी कर दिया गया है और इस Advertisement No. 4/2021 by D R को जारी कर दिया गया है। और यह Employment News 21 अगस्त से लेकर 27 अगस्त 2021 का जो Employment News है उसमें ऑफिशियली यह पब्लिश हो चुका है। इससे पहले Advertisement No. 3/2021 पब्लिश हुई थी, जिसकी अंतिम तारीख 5 सितंबर है। और अब ये 4/2021 Employment News नंबर जो है 4/2021 पब्लिश हो चुका है। और इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है पब्लिश होने के 30 दिन के अंदर होती है, तो इस हिसाब से इसकी उन-, 19 सितंबर 2021 इस भर्ती की अंतिम तारीख है। और भर्ती के लिए आपको केवल और केवल ऑफलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करनी पड़ेगी। आज की वीडियो में आप देखेंगे आगे कौन-कौन से स्टेशन पर कितनी कितनी वैकेंसी किस ट्रेड्स में निकली है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको जॉब के नए नए नोटिफिकेशंस की जो सूचना है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे। चलिए आगे की वीडियो में देखते हैं कौन-कौन से स्टेशन पर कितने कितने पद विज्ञापित हुए हैं। कुल 174 विज्ञाप-, पदों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। सबसे पहला स्टेशन है air officer commanding air force station Agra, जो कि head, headquarter central air command के अंतर्गत आता है। इसमें Carpenter एसके का एक पद है, MTS के 5 और HKS के 10 पद हैं। इसी प्रकार 2 नंबर पर commanding officer PTS air force station Agra का MTS के कुल 6 पद हैं। Commanding officer Yaks air force station Agra में Cook के कुल 1 पद हैं और station commander air force station Bakshi का तालाब लखनऊ यूपी में HKS का 1 पद है। इसी प्रकार headquarter southern air, air command के अंतर्गत station commander air force station, अ, ये बेंगलोर के Cook का 1 पद है और air officer commanding air force station, uh, selection air force selection board ये मैसूर में है, इसमें HKS के 1 पद हैं, MTS के 2 पद हैं। इसी प्रकार हेडक्वार्टर ट्रेनिंग कमांड के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के जो विभिन्न स्टेशंस हैं उनमें भी विभिन्न प्रकार की पोस्टों के लिए एडवर्टाइजमेंट की गई है, जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर अब आपको पॉइंट नंबर 1 पर commanding officer training command Bangalore में LDC के 2 पद, MTS के 5 पद हैं। इसी प्रकार 2 नंबर पर command, uh, commandant AF technical college AFTC west Bengaluru MTS के कुल 9 पद हैं। Station commander airman training school ATS Belagavi में LDC के 2 पद, Cook ऑर्डिनरी ग्रेड के 3 पद हैं, HKS के 5 पद हैं। इसी प्रकार पॉइंट नंबर 4 पर कमांडिंग ऑफिसर, ये भी बेलगावी का एयरफोर्स स्टेशन है जिसमें MTS का 1 पद है। एयर और पॉइंट नंबर 5 पर air force स्टेशन तांबरम चेन्नई में LDC के दो पद, कुक के पाँच पद और MTS के पाँच पद हैं। आगे पॉइंट नंबर छः पर चेन्नई में ही कुक के तीन पद हैं और पॉइंट नंबर सात पर commandant A F A C Coimbatore में LDC का एक पद, HKS के छः और MTS के नौ पद हैं। इसी प्रकार पॉइंट नंबर आठ पर commandant air force academy Hyderabad के अंदर LDC के तीन, MTS के दस पद हैं और air officer commanding A F station Hakimpet Secunderabad में MTS के कुल चार पद हैं। और पॉइंट नंबर दस के दस के ऊपर एयरफोर्स स्टेशन सिकंदराबाद में स्टोर कीपर का एक, स्टोर सुप्रिटेंडेंट का एक पद है, MTS के छः पद हैं और कुक ऑर्डिनरी ग्रेड के चार पद हैं। मेस स्टाफ में एक पद है। और इसी प्रकार ग्यारह नंबर पर air force station air welfare दो सरदार पटेल रोड सिकंदराबाद में कुक का एक पद है, मेस स्टाफ का एक पद है। आगे देखते हैं हेडक्वार्टर वेस्टर्न एयर कमांड के अंतर्गत विभिन्न स्टेशनों पर कौन कौन से पद हैं, जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर भी आपको दिखाई पड़ रहे होंगे। Commanding officer headquarter western air command Subroto park new Delhi में MTS के पाँच पद हैं। Air officer commanding A F station Palam new Delhi cook में एक पद है और MTS में तेरह पद हैं। Air force station Ambala cantt में कुक के दो पद, MTS के चार पद हैं। Air officer commanding air air force station Chandigarh में सुपरिटेंडेंट स्टोर के दो पद, MTS के चार पद हैं। इसी प्रकार पॉइंट नंबर पाँच पर air officer commanding AF station Pathankot में स्टोर कीपर के पाँच पद हैं और कुक ऑर्डिनरी ग्रेड के तीन पद हैं। और पॉइंट नंबर छः पर air officer commanding AF station Hindon Ghaziabad में कुक के तीन पद हैं, MTS के दस पद हैं, Carpenter के भी दो पद हैं, Painter एसके के दो पद हैं। और इसी प्रकार एयरफोर्स स्टेशन फरीदाबाद में MTS के कुल पाँच पद हैं। और आगे सभी पदों के आगे कैटेगरी वाइज भी विवरण है। इन सभी पदों के लिए आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी होगी। और बात कर लेते हैं आगे इन पदों के लिए एज लिमिट की क्या बात, क्या किस प्रकार से रहेगा, जो इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर दो पर दर्शाया गया है। सभी पोस्टों के लिए आप 18 से 25 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। और एज रिलैक्सेशन, ऊपरी आयु सीमा में रिलैक्सेशन की बात करें, जो कैंडिडेट ओबीसी श्रेणी से संबंधित रखते हैं और ओबीसी की ही पोस्ट के अगेंस्ट अप्लाई करना चाहते हैं, उन्हें ऊपरी आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट और एससी एसटी कैटेगरी के जो पोस्ट है और एससी एसटी कैटेगरी के जो लोग उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन्हें ऊपरी आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। और हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स को दस वर्ष की, एक्स सर्विसमैन को भी उसके जो कैटेगरी है उसके मुताबिक आपको ऊपरी आयु सीमा में छूट मिलेगी। इसी प्रकार डिपार्टमेंटल कैंडिडेट को भी ऊपरी आयु सीमा में छूट है। और जो कैंडिडेट जनरल श्रेणी से हैं और पहले से ही गवर्नमेंट सेवा में है और इन सब पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जनरल श्रेणी के 40 वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ओबीसी के 43 वर्ष तक के और एससी एसटी के 45 वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं इन पदों के लिए क्वालिफिकेशन किस प्रकार से है। स्टोर सुप्रिटेंडेंट के लिए बात करें, ग्रेजुएशन इसकी क्वालिफिकेशन है, LDC के लिए ट्वेल्थ पास किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, और टाइपिंग में हिंदी इंग्लिश टाइपिंग में थर्टी फाइव पर वर प्रति शब्द शब्द प्रति मिनट और हिंदी में तीस शब्द प्रति मिनट के हिसाब से आपको किसी एक लैंग्वेज में टाइप टेस्ट पास करना होगा। Store Keeper के लिए भी जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से है। और कुक की बात करें, मैट्रिकुलेशन किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से with a certificate और डिप्लोमा इन कैटरिंग, एक साल का एक्सपीरियंस इन ट्रेड, ये ज़रूरी योग्यता है। Painter की बात करें दसवीं कक्षा किसी भी बोर्ड से और आईटीआई Painter ट्रेड में, और Carpenter का भी इसी प्रकार से क्वालिफिकेशन है, टेंथ किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से और Carpenter की ट्रेड में आईटीआई का डिप्लोमा। हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए केवल मैट्रिकुलेशन है और किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से अपने पास कर रखी होनी चाहिए। Mess Staff के लिए भी बात करें, मैट्रिकुलेशन ही किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होनी चाहिए। MTS के लिए भी मैट्रिकुलेशन किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी होनी चाहिए, तभी आप इन पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको एक रिटर्न एग्जामिनेशन आपको देना पड़ेगा। रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए कुछ एक सिलेबस है, जो सिलेबस आपकी वीडियो स्क्रीन पर पॉइंट नंबर चार पर आपको दर्शाया गया है। इसके मुताबिक आप नोट करके और इन सभी पदों के लिए अप्लाई करते हुए इन सभी इसी प्रकार से इस सिलेबस के अनुसार आप अपना रिटर्न टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। और Last Date की बात करें, एक बार फिर आपको बता दें कि Last Date तीस इस एडवर्टाइजमेंट के पब्लिश होने के तीस दिन के भीतर आपको अप्लाई करना होगा और ये एडवर्टाइजमेंट 21 अगस्त को Employment News में पब्लिश हो जाएगी। और 21 अगस्त से यदि आप 30 दिन काउंट करें तो 19 सितंबर 2021 इस भर्ती की अंतिम तारीख होगी। और अप्लाई करने के लिए आपको एक प्रस्क्राइब एक परफॉर्मा परफॉर्मा है, उसके ऊपर ही आपको अप्लाई करना पड़ेगा। और अप्लाई कर, करने के साथ आपको सभी दस्तावेज जैसे क्वालिफिकेशन से संबंधित, एज से, टेक्निकल क्वालिफिकेशन से, फिजिकली हैंडीकैप्ड या कैटेगरी से संबंधित, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट इत्यादि जो भी आपके पास सर्टिफिकेट हैं जो आप इस एप्लीकेशन परफॉर्मे के साथ लगाएंगे, उनको सेल्फ अटेस्टेड करके ही आपको इस भर्ती के जो एप्लीकेशन परफॉर्मा है उसके साथ लगाने पड़ेंगे। और एप्लीकेशन परफॉर्मे को आप भरकर जब आप सभी दस्तावेज लगा दें और एक स्वयं का पता यानी कैंडिडेट अपना पता लिखकर एक लिफाफा अंदर लगाएगा, जिसके ऊपर एक डाक टिकट दस रुपये की आपको पेस्ट करनी होगी। और जो जिस लिफाफे के अंदर आपने डालकर आपने भेजना है उस लिफाफे के ऊपर आपने application for the post of and category against advertisement number चार बटे दो हज़ार इक्कीस डी आर आपने ज़रूर मेंशन करना है। और दो फोटोएँ आपकी लगेंगी जो कि एक एप्लीकेशन परफॉर्मे के ऊपर और एक एडमिट कार्ड के ऊपर आपको पेस्ट करनी होगी। और आपने ये ऑफलाइन एप्लीकेशन ही परफॉर्मा ही भर पाएंगे। ऑफलाइन एप्लीकेशन परफॉर्मे को आप भरने के लिए आप हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और आगे इससे आगे वीडियो में आप देखेंगे कि आप ऑफलाइन एप्लीकेशन परफॉर्मे को किस प्रकार से भरेंगे। एप्लीकेशन परफॉर्मे को भरा हुआ देखने के लिए आप नेक्स्ट वीडियो में जाएं और वहां से आप पूर्ण जानकारी प्राप्त कर लें। आज की वीडियो में बस इतनी इन्फॉर्मेशन। आप चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।